Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे क्या है दूरबीन से कान की surgery, endoscopic ear surgery. But दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गई बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी, नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों, विज्ञान के आविष्कार के कारण कोई भी आदमी जो है वो सर्जरी जब कराता है तो उसमें वो नहीं चाहता कि उसको कोई इंसिजन लगे, उसको कोई चीरा लगे। एंड अभी जो हर आदमी की टेंडेंसी है कि मेरे को बिना चीरे ऑपरेशन कराना है। Endoscopic Ear Surgery भी एक ऐसी ईयर सर्जरी है जिसमें जो रूटीन, जो कन्वेंशनल ट्रेडिशनल जो कान का जो ऑपरेशन होता है, क्योंकि कान के अंदर जो पर्दे में प्रॉब्लम होती है, हड्डी गली हुई होती है या कान में छेद होता है या बहुत बार जो है वो कान के पर्दे में सफ़ेद दाग होता है, तो इसके ऑपरेशन के लिए कान को पीछे से चीरा लगाना होता है और उस चीरा लगा के और कान के अंदर एंटर करके उस सर्जरी को किया जाता है। दोस्तों, Endoscopic Ear Surgery में कान के पीछे चीरा नहीं लगता है, क्योंकि अगर कान के पीछे इसमें चीरा लगाया जाता है तो बहुत बार जो हमारे आर्मी एस्पिरेंट जो लोग हैं, जो बंदे हैं, उनको पार्टिकुलरली वहाँ पे आर्मी में एडमिशन में और आर्मी में उनको रेफ़र कर दिया जाता है, क्योंकि they don't want a scar, वहाँ पे स्कार नहीं लगता। दूसरा, यंग जो पेशेंट हैं, कोई एयर होस्टेस बनना चाहता है, उनके जो है ये पीछे स्कार के कारण आने वाले जीवन में उनको प्रॉब्लम होती है। इसलिए क्या है, जो Endoscopic Ear Surgery है उसमें दोस्तों पीछे से ईयर को ओपन नहीं किया जाता है, डायरेक्ट एंड ओरल टेक्निक से या endoscope के माध्यम से जो हम वो कान का जो है पर्दे का जो है प्रत्यारोपण है और जो सफ़ेद दाग है उसको ठीक कर दिया जाता है। और बट उसमें क्या है कि ऑपरेशन के बाद में जो है वो छः या सात दिन तक एक ड्रेसिंग रहती है, जो हमने जो ऑपरेशन किया है, जो सर्जरी की है उसकी प्रोटेक्शन के लिए। बट अमूमन जो है उसमें कान के पीछे चीरा नहीं लगता। सो दोस्तों, अगर बेसिकली इसके अंदर एंडोस्कोपी की जो ईयर सर्जरी है या जैसे ट्रेडिशनल जो पीछे से पोस्ट ओरल सर्जरी है, दोनों में काम एक है बट उनका दोनों का वे अलग-अलग है। लेकिन इसमें जो है हमारे को क्या-क्या उसमें फ़ायदे हैं कि एक हमारे को पीछे से इंसिजन नहीं लगता तो जो है उसके अंदर उसका स्कार नहीं बनता, दूसरा उसकी recovery फास्ट होती है एंड ये मिनिमल इन्वेजिव टेक्निक है और उसमें पेन भी कम होता है। इसलिए क्या है पेशेंट को recovery अच्छी होती है। एंड जो मेन हमारा उद्देश्य है कि आप आर्मी, एयरफोर्स कहीं भी जाते हो तो आपको वो उसमें रेफ़र नहीं मिलेगा। सो दोस्तों, अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम है, कान के पर्दे में छेद है, कान के पर्दे में होल है या जैसे कान के पर्दे के अंदर वाइट दाग है और आपको आर्मी में रेफ़र दिया है और आप उसको ठीक कराना चाहते हैं तो अपने चिकित्सक से ये ज़रूर पूछ लेना चाहिए कि मेरे को पोस्टोरल टेक्निक से नहीं कराना है, नहीं तो वो आपका जो है वो पर्दा तो उसमें लग जाएगा लेकिन हमारा जो उद्देश्य है और हमारा जो है मोटो है वो सोल्व नहीं होगा। So I think friends, this information regarding endoscopic ear surgery, दूरबीन से जो कान की जो सर्जरी होती है that is useful for you. You can share this information to your family and friends just to create awareness about the endoscopic ear surgery. आपको इसके रिगार्डिंग कोई सवाल है, कोई क्वेरी है, you can put my comment box, definitely I will reply. Thank you.